नमस्कार बच्चों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel the PCM vision में। प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो के माध्यम से हम लोग क्लास ट्वेल्व Economics जो आपका आर्ट्स वालों का सत्रह फरवरी को एग्जाम है उसके very very important objective question को डिस्कस करेंगे, जो कि आप सभी के बोर्ड एग्जाम में डायरेक्ट पूछा जाएगा। और यहाँ पे मैं आपको जिस तरह का क्वेश्चन करवा रहा हूँ बिल्कुल ऐसे ही क्वेश्चन आप सभी के बोर्ड एग्जाम में पूछे जाएंगे, इसलिए आप लोग वीडियो पर अंत तक बने रहें। और इस चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि अब इसके बाद आपका सब्जेक्टिव क्वेश्चन को भी अपलोड किया जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं और एक एक करके सारे क्वेश्चन को आप हम लोग डिस्कस करते हुए चलते हैं। तो देखिए, पहला क्वेश्चन आपका कि व्यष्टि अर्थशास्त्र में सम्मिलित होती है। तो हम लोग जानते हैं कि व्यष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत हम लोग छोटे छोटे इकाइयों, व्यक्तिगत इकाइयों का अध्ययन करते हैं। तो देखिए, इसमें ऑप्शन आपका व्यक्तिगत इकाई, तो इसका अध्ययन हम लोग किसके अंतर्गत करते हैं? व्यष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत करते हैं। तो ये आपका व्यष्टि अर्थशास्त्र में सम्मिलित होता है। उसके बाद देखिए दूसरा आपका छोटे छोटे चर, तो छोटे छोटे चर भी आपका व्यष्टि अर्थशास्त्र में सम्मिलित है, ये भी होगा। उसके बाद आपका व्यक्तिगत मूल्य निर्धारण, तो ये भी आपका व्यष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत इसका भी अध्ययन किया जाता है, ये भी आपका व्यष्टि अर्थशास्त्र में सम्मिलित है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी। देखिए बच्चों, ये सब तो आपका आसान क्वेश्चन है। ठीक है, तो जो ज्यादा आसान क्वेश्चन है उसको यहाँ पे हम लोग ज्यादा डिस्कस नहीं करेंगे, और जो मॉडल पेपर में डिस्कस किया गया है, जो मॉडल पेपर में आपका क्वेश्चन था उसको भी यहाँ पे हम लोग डिस्कस नहीं करेंगे। इसलिए अगर आप लोगों ने मॉडल पेपर के सॉल्यूशन को नहीं देखा है तो आप लोग देख लीजिएगा, जो कोडरमा डिस्ट्रिक्ट के द्वारा तीन सेट जारी किया गया था, साथ ही साथ एक सेट जो आपका जैक के द्वारा जारी किया गया था, इसका बहुत ही बेहतरीन तरीके से हम लोगों ने डिस्कस किया हुआ था। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप लोग उसे वहां से जाकर के देख लीजिएगा। ठीक है, जो क्वेश्चन आपका मॉडल पेपर में है उसको यहाँ पे हम लोग ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे, जो नहीं है नया क्वेश्चन है उसी को हम लोग यहाँ पे डिस्कस ज़्यादा करेंगे। ठीक है, क्योंकि आपके पास समय भी तो नहीं है ना है। चलिए अगले क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं कि उपभोक्ता व्यवहार का अध्ययन किया जाता है। तो उपभोक्ता व्यवहार का अध्ययन आपका व्यष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ये, सूक्ष्म अर्थशास्त्र में। ठीक है, उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका कि व्यष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत निम्न में से किसका अध्ययन किया जाता है। तो देखिए ऑप्शन आपका दिया गया है व्यक्तिगत इकाई। हाँ जी, व्यक्तिगत आपको जहां पे भी दिख जाए वहां समझ जाना आपका कि व्यष्टि अर्थशास्त्र आ गया। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा व्यक्तिगत इकाई, इसका अध्ययन आपका व्यष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत किया जाता है। बाकी बात आपका आर्थिक समग्र हो गया, राष्ट्रीय आय हो गया, ये दोनों का अध्ययन किसके अंतर्गत किया जाता है? तो समष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत किया जाता है। समष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत बड़े बड़े क्षेत्रों का अध्ययन किया जाता है, किसी देश का राष्ट्रीय आय हो गया, किसी देश के रोजगार का स्तर हो गया, अथवा आर्थिक समग्र हो गया, इस सब का अध्ययन किसके अंतर्गत करते हैं? तो समष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत, इसे भी ध्यान रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं। अगला क्वेश्चन वही है आपका कि समष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत निम्न में से किसका अध्ययन किया जाता है। तो समष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत अभी बताएं राष्ट्रीय आय का अध्ययन किया जाता है, किसी देश में पुनर्रोजगार के स्तर का अध्ययन किया जाता है, किसी देश के कुल उत्पादन का स्तर किया जाता है। कुल उत्पादन यहाँ पे पूरे देश का बात किया जा रहा है, ठीक है, किसी एक व्यक्ति के द्वारा जो कुल उत्पादन किया जा रहा है उसका बात नहीं किया जा रहा है। अगर कुछ डायरेक्ट लिख दे किसी एक व्यक्ति के कुल द्वारा कुल उत्पादन का अध्ययन किसमें करते हैं, तो याद रखिएगा वो आपका आ जाएगा व्यष्टि में, लेकिन पूरे देश के कुल उत्पादन का बात करेंगे तो आपका समष्टि में आएगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर द उपयुक्त सभी, ये सभी का अध्ययन आपका समष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत किया जाता है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका कि व्यष्टि अर्थशास्त्र की शाखाएं कौन सी है। तो देखिए पहला आपका वस्तु का कीमत निर्धारण, ये आपका व्यष्टि अर्थशास्त्र की शाखा है। उसके बाद है आपका साधन कीमत निर्धारण, ये भी आपका व्यष्टि अर्थशास्त्र की शाखा है। उसके बाद है आपका आर्थिक कल्याण, यानी कि ये तीनों आपका क्या है, व्यष्टि अर्थशास्त्र की शाखा है। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर द उपयुक्त सभी। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका, और ये आपका जैक के द्वारा क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है 2022 में, ताजा ताजी ताजा ताजी क्वेश्चन है, ये आपके बोर्ड एग्जाम में भी पूछे जा सकते हैं। देखिए कि निम्नलिखित में से कौन उत्पत्ति का साधन नहीं है, तो यहाँ पे ऑप्शन के अनुसार आपका मुद्रा, मुद्रा आपका उत्पत्ति का साधन नहीं है। बाकी बात भूमि हो गया, श्रम हो गया, पूंजी हो गया, साहस हो गया, ये सब क्या है, उत्पत्ति का साधन है। मुद्रा आपका उत्पत्ति का साधन नहीं है, उत्पादन का साधन नहीं है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा। ये क्वेश्चन आपका मॉडल पेपर में भी था क्या, और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी डिस्कस कर चुके हैं 2022 में, जो आपका 40 objective question पूछा गया था ना, उसको भी डिस्कस कर लिए हैं। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो मैं आपका प्ले लिस्ट का लिंक दे दूंगा, आप लोग उसे देख लीजिएगा बच्चों। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सारा प्रीवियस ईयर हो गया, आपका मॉडल पेपर का क्वेश्चन हो गया, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि माइक्रोज जिसका अर्थ होता है छोटा, निम्न में से कौन सा शब्द है। यानी कि यहाँ पे पूछ रहा है कि ये जो माइक्रोज होता है, माइक्रोज तो मैक्रोज, ये सब क्या है, ये सब आपका कौन सी भाषा का शब्द है, सो आपसे पूछा जा रहा है। तो ये दोनों आपका ग्रीक भाषा का शब्द है, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका कि आर्थिक क्रियाओं के अध्ययन के संदर्भ में अर्थशास्त्र को दो शाखाओं व्यष्टि और समष्टि में निम्न में से किसने विभाजित किया था। यानी कि जो अर्थशास्त्र के दो भागों में बांटा गया ना, व्यष्टि अर्थशास्त्र और समष्टि अर्थशास्त्र, तो इसको किसने बांटा है, तो ये आपका रेगनर फ्रिश ने बांटा, रेगनर फ्रिश ने। ऑप्शन नंबर सही इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हो सकता है कि यही क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में फर्स्ट क्वेश्चन यही रहेगा जी। देखिए क्वेश्चन है आपका कि किसने कहा कि अर्थशास्त्र धन का विज्ञान है, तो ये कहा था अर्थशास्त्र के जिसे पिता कहा जाता है एडम स्मिथ ने कहा था कि अर्थशास्त्र धन का विज्ञान है, ठीक है। और ये इन्होंने कौन से पुस्तक में कहा था, तो वेल्थ ऑफ नेशन, ठीक है, उस पुस्तक में। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका कि आर्थिक समस्या मूलतः किस तथ्य की समस्या है। तो जो आर्थिक समस्या है ये आपका चुनाव की समस्या है, मतलब आर्थिक मतलब हो गया पैसा वाला, ठीक है। तो पैसे के अनुसार हम लोग चुनते हैं ना जी, ये सामान हमको खरीदना है, ये सामान हमको खरीदना है, ठीक है, पैसे के अनुसार दस हजार का मोबाइल लेना है, तो ये सब क्या हो गया, आर्थिक समस्या आपका चुनाव की समस्या, ठीक है। ऑप्शन नंबर या इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला यहाँ पे कुछ पॉइंट है, याद कर लीजिएगा इसे कि संसाधनों की वितरण की समस्या पूछे कि इसका संबंध कौन सी केंद्रीय समस्या से है, तो याद रखिएगा संसाधनों की वितरण की समस्या, इसका संबंध आपका किसके लिए उत्पादन करे, इस, इस केंद्रीय समस्या से है, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला पॉइंट है आपका, अगला क्वेश्चन है आपका कि किस अर्थव्यवस्था में कीमत तंत्र के आधार पर निर्णय लिए जाते हैं। तो जो आपका होता है पूंजीवादी, किसमें? पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में आपका कीमत तंत्र के आधार पर निर्णय लिए जाते हैं। ऑप्शन नंबर बाईस का करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए सर, अगला क्वेश्चन आपका है कि उत्पादन संभावना वक्र का ढाल गिरता है। तो मैं यहाँ पे उत्पादन संभावना वक्र बना देता हूँ ताकि आप सभी को समझने में आसानी होगी। देखिए इस प्रकार से आपका उत्पादन संभावना वक्र होता है। तो देखिए ये जो उत्पादन संभावना वक्र है ये आपका ऊपर से नीचे की ओर आ रही है, यानी कि इसका जो ढाल है वो आपका ऊपर से नीचे की ओर गिरता है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सा, ऊपर से नीचे। देखिए इससे रिलेटेड क्वेश्चन जो कि बोर्ड एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं वो मैं आप सभी को बता देता हूँ। देखिए पहला जो क्वेश्चन पूछता है आपका कि उत्पादन संभावना वक्र कैसा होता है। तो उत्पादन संभावना वक्र आपका देखिए इधर हो गया आपका बायां, इधर हो गया आपका दायां। तो जो उत्पादन संभावना वक्र होता है ये बाएं से दाएँ ऊपर से नीचे की ओर होता है। ये हो गया आपका पहला क्वेश्चन। दूसरा जो इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है कि उत्पादन संभावना वक्र का स्लोप यानी कि जो उत्पादन संभावना वक्र होता है ये कैसा होता है। इसमें आपका ऑप्शन में रहेगा ऋणात्मक, धनात्मक और स्थिर। तो उत्पादन संभावना वक्र देखिए आपका ये ऊपर से नीचे की ओर आ रही है, यानी कि माइनस में जा रहा है, तो यानी कि इसका जो वक्र होता है ये आपका ऋणात्मक होता है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। इससे तीसरा जो रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है कि उत्पादन संभावना वक्र मूल बिंदु की ओर होता है। तो मूल बिंदु की ओर ये कैसा होता है, देखिए ये हो गया आपका मूल बिंदु और ये हो गया आपका उत्पादन संभावना वक्र। ये मूल बिंदु की ओर क्या है, धंसा हुआ है, ठीक है। तो ये मूल बिंदु की ओर क्या होता है, अवतल होता है, जिसे नतोदर भी कहते हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा उत्पादन संभावना वक्र आपका का ढाल गिरता है ऊपर से नीचे की ओर। इस ये जो आपका होता है ये बाएँ से दाएँ ऊपर से नीचे की ओर होता है। इसका स्लोप यानी कि आपका नेगेटिव होता है, ऋणात्मक होता है। और ये जो आपका होता है मूल बिंदु की ओर अवतल होता है, जिसे नतोदर कहते हैं, ठीक है, क्लियर है। अब इसका कोई भी क्वेश्चन आपसे गड़बड़ नहीं होगा। चलिए अगला क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन आपका कि उस वक्र का नाम बताइए जो आर्थिक समस्याओं को दर्शाता है। देखिए ये क्वेश्चन कितना बार पूछा है, 2012 में, 2019 में, 2022 में, ठीक है। तो देखिए ये जो आपका आर्थिक समस्या को दर्शाता है उसे क्या कहते हैं, तो उसे उत्पादन संभावना वक्र कहते हैं। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर द, उत्पादन संभावना वक्र। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका कि अर्थव्यवस्था की केंद्रीय समस्याएं कौन सी है। तो देखिए पहला ऑप्शन आपका साधनों का आवंटन, तो ये आपका अर्थव्यवस्था की केंद्रीय समस्या है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका कि साधनों का कुशलतम उपयोग, तो ये भी आपका अर्थव्यवस्था की केंद्रीय समस्या है। उसके बाद है आर्थिक विकास, तो ये भी आपका अर्थव्यवस्था की केंद्रीय समस्या है, ठीक है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका इनमें से सभी, ये सभी आपका केंद्रीय समस्या है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका कि अवसर लागत का वैकल्पिक नाम क्या है। तो अवसर लागत का वैकल्पिक नाम आपका आर्थिक लागत है, ऑप्शन नंबर यह इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए उसके बाद आपका इसी टाइप का क्वेश्चन है, लेकिन यहाँ पे आपका ऑप्शन दिया हुआ नहीं है, ठीक है। तो ये मत समझिएगा कि ये क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में नहीं आएगा, वहां पे आपका जो क्वेश्चन आएगा उसमें ऑप्शन रहेगा, लेकिन इसी टाइप का क्वेश्चन आएगा। यहाँ पे मैंने ऑप्शन इसलिए टाइप नहीं किया है क्योंकि ऑप्शन टाइप करने में काफी लेट हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा टाइप करने से जो समस्या थी उससे बचने के लिए मैंने यहाँ पे ऑप्शन नहीं दिया हुआ है, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन आपका कि व्यक्तिगत इकाइयों का अध्ययन अर्थशास्त्र की किस शाखा में होता है, तो यह आपका व्यष्टि अर्थशास्त्र में होता है। उसके बाद देखिए अगला आपका कि किसने कहा अर्थशास्त्र धन का विज्ञान है, तो आपका एडम स्मिथ ने कहा था। उसके बाद देखिए अगला है आपका कि कारण तथा परिणाम का संबंध अर्थशास्त्र को कौन सा रूप देता है, तो ये इसका वास्तविक विज्ञान का रूप देता है। उसके बाद देखिए अगला है आपका कि मानव कल्याण का विचार किस अर्थशास्त्री ने दिया था, तो ये आपका मार्शल ने दिया था। उसके बाद देखिए अगला आपका कि आर्थिक समस्या का संबंध किससे है, तो आर्थिक समस्या का संबंध चुनाव की समस्या से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि कीमत संयंत्र किस अर्थव्यवस्था में कार्य करती है, तो ये आपका पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में काम करता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्पादन संभावना वक्र का ढाल कैसा होता है, तो पहले मैंने आप सभी को बताया कि ऋणात्मक होता है। उसके बाद देखिए कि अर्थव्यवस्था की कोई एक समस्या को लिखें, तो अर्थव्यवस्था की मुख्य रूप से तीन केंद्रीय समस्या है, कैसे उत्पादन करें, क्या उत्पादन करें और किसके लिए उत्पादन करें। तो इनमें से कोई भी आप एक लिख सकते थे, मैंने यहाँ पे लिख दिया है कैसे उत्पादन किया जाए, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला है आपका कि उस वक्र का नाम बताइए जो केंद्रीय समस्या को दर्शाता है, तो उसे उत्पादन संभावना वक्र केंद्रीय केंद्रीय समस्या को दर्शाता है, ठीक, उत्पादन संभावना वक्र ही कहा जाता है। अगला देखिए कि किस अर्थव्यवस्था में निजी एवं सार्वजनिक क्षेत्र की सह अस्तित्व होता है, यानी कि दोनों होता है, तो ये आपका मिश्रित अर्थव्यवस्था में होता है, ठीक है। उसके बाद देखिए उसके बाद आपका है कि किसके अनुसार अर्थशास्त्र मानव कल्याण का विज्ञान है, ये परिभाषा किसने दिया है, तो मार्शल ने दिया है। उसके बाद आपका कि माइक्रो शब्द की उत्पत्ति किस शब्द से हुई है, तो माइक्रो शब्द की उत्पत्ति आपका माइक्रो से हुआ है, जो आपका एक ग्रीक ग्रीक शब्द है, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला है आपका कि व्यष्टि अर्थशास्त्र क्या है, ये क्वेश्चन आपका दो नंबर में आएगा, ठीक है। व्यष्टि अर्थशास्त्र क्या है, तो डायरेक्ट लिख सकते हैं कि व्यष्टि अर्थशास्त्र अर्थशास्त्र की वह शाखा है जिसके अंतर्गत छोटी छोटी इकाइयों, छोटी छोटी चरों का अध्ययन किया जाता है, ठीक है। तो वही यहाँ पे थोड़ा सा घुमा करके लिखा गया है कि व्यष्टि या तो सूक्ष्म अर्थशास्त्र में केवल एक व्यक्तिगत इकाई की आर्थिक क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है। अब मैं तो सिंपल भाषा में लिखी ना कि व्यष्टि अर्थशास्त्र की वह शाखा है जिसके अंतर्गत छोटी छोटी इकाइयों, छोटे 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 चरों का अध्ययन किया जाता है, ठीक है। नंबर नहीं कटेगा, दो नंबर मिल जाएगा बाबू, अपना भाषा में जितना लिखेगा ना उतना ज्यादा मास्टर खुश होगा, उतना उतना बेसी नंबर देगा, मतलब फूल फूल देगा। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन की ओर कि किस अर्थशास्त्री ने के अनुसार अर्थशास्त्र आदर्शवादी विज्ञान है, तो आपका अल्फ्रेड मार्शल ने कहा था कि जो अर्थशास्त्र है वो आपका आदर्शवादी विज्ञान है, ठीक है। उसके बाद देखिए ये तो पॉइंट मैंने आप सभी को बता दिया कि मार्शल के अनुसार अर्थशास्त्र आपका मानव कल्याण का विज्ञान है और रॉबिन्सन के अनुसार अर्थशास्त्र चयन का विज्ञान है, ठीक है। उसके बाद देखिए अब आपका दूसरा यूनिट का है, ठीक है, उपभोक्ता व्यवहार का सिद्धांत। इसके चलिए क्वेश्चन को देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन है आपका कि निम्न में से कौन सा कथन सही है, तो देखिए पहला है आपका कि उपयोगिता का अर्थ आवश्यकता की संतुष्टि ये शक्ति है, तो ये इसका सही, ये सही कथन है आपका। उसके बाद देखिए दूसरा आपका कि उपयोगिता इच्छा की तीव्रता का फलन है, तो ये भी कथन आपका सही है। उसके बाद है वस्तु के उपभोग की इच्छा उपयोगिता को जन्म देती है, ठीक है। अगर हम किसी भी वस्तु की उपभोग की इच्छा करते हैं तभी तो उपयोगिता मिलेगी ना, ठीक है। तो ये सभी कथन आपका क्या है, सभी उपयुक्त, सभी इसका सही उत्तर होगा। उसके बाद देखिए अगला आपका कि उपयोगिता की निम्न में से कौन सी विशेषता है, तो देखिए पहला ऑप्शन है आपका उपयोगिता एक मनोवैज्ञानिक धारणा है, तो ये इसकी विशेषता है, क्योंकि किसी भी वस्तु की उपयोगिता हमारे मन के संतुष्टि पर निर्भर करता है। किसी भी वस्तु से जितना ज़्यादा हमें संतुष्टि मिलती है हम कहते हैं उसकी उपयोगिता उतनी ही ज़्यादा है, जिससे जितना कम मिलता है हम कहते हैं कि उसकी उपयोगिता उतनी ही कम है, ठीक है। तो ये इसकी विशेषता है। उसके बाद देखिए उपयोगिता व्यक्ति परक होती है, यानी कि हर व्यक्ति के अनुसार उपयोगिता आपका अलग अलग होता है, ठीक है। मान के चलते हैं कि ये जो एप्पल का फोन है, एप्पल का फोन बड़े आदमी के लिए ज़्यादा सिक्योर रहता है, इस वजह से वो लोग यूज करता है। हम लोगों के क्या काम है ये एप्पल का फोन, ठीक है। तो हर वस्तु हर वस्तु का उपयोगिता हर एक व्यक्ति के अनुसार क्या होता है, अलग अलग होता है, ठीक है। उसके बाद देखिए तीसरा है उपयोगिता का विचार सापेक्षिक होता है, ठीक है, तो ये भी इसकी विशेषता है। उसके बाद देखिए अगला है उपयुक्त सभी, तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा आपका उपयुक्त सभी, यानी कि ये सभी उपयोगिता की विशेषता है। उसके बाद देखिए अगला है आपका कि उपयोगिता का गणनावाचक सिद्धांत निम्न में से किसने प्रस्तुत किया था, तो उपयोगिता का गणनावाचक सिद्धांत मार्शल ने प्रस्तुत किया था। ऑप्शन नंबर यह इसका करेक्ट आंसर होगा। अगर पूछे कि क्रमवाचक सिद्धांत, क्या उपयोगिता का क्रमवाचक सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया था, तो याद रखिएगा हिक्स और एलन ने। किसने? हिक्स और एलन ने उपयोगिता के क्रमवाचक सिद्धांत को प्रस्तुत किया था, ठीक है। और गणनावाचक सिद्धांत को आपका ये प्रस्तुत किया था आपका मार्शल ने। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है आपका कि उपभोक्ता के व्यवहार का अध्ययन किया जाता है, तो ये क्वेश्चन पहले भी कर चुके हैं सूक्ष्म अर्थशास्त्र में। उसके बाद देखिए अगला है आपका कि उपयोगिता की माप की जा सकती है, तो उपयोगिता के किसके द्वारा मापा जा सकता है, एक्चुअल में से इसका जो मापक होता है ये आपका यूटिल्स होता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे मुद्रा के द्वारा भी उपयोगिता को मापा जा सकता है, और ऐसा किसने कहा था, मार्शल ने कहा था। उसके बाद देखिए अगला आपका कि समसीमांत उपयोगिता के नियम को कहा जाता है, तो इसे कहा जाता है प्रतिस्थापन का नियम, ठीक है। ऑप्शन नंबर सही इसका करेक्ट आंसर होगा। और जो समसीमांत उपयोगिता का नियम है ये आपका गोसेन का दूसरा नियम है। क्या? गोसेन का दूसरा नियम है, इसे भी आप लोग ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन पूछता है कि गोसेन का दूसरा नियम कौन सा नियम है, तो समसीमांत उपयोगिता का नियम गोसेन का दूसरा नियम है, जिसे प्रतिस्थापन का नियम भी कहा जाता है। उसके बाद देखिए सर अगला क्वेश्चन आपका कि तटस्था वक्र का झुकाव होता है, तो देखिए इस प्रकार से आपका तटस्था वक्र होता है, तो इसका झुकाव किधर से किधर है, इधर हो गया आपका बायां और इधर हो गया आपका दायां, तो इसका जो झुकाव होता है आपका बाएं से दाएं की ओर होता है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बा, बाएं से दायां। देखिए तटस्था वक्र का चार नाम है, एक हो गया आपका तटस्था वक्र, दूसरा नाम है इसका उदासीनता वक्र, तीसरा नाम है अनादिमान वक्र और चौथा नाम है समसंतुष्टि वक्र, ठीक है। चारों एक ही है, कंफ्यूज नहीं करना है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका कि मांग में कौन सा तत्व निहित होता है, तो देखिए किसी भी वस्तु की मांग करने के लिए हमारे मन में पहले उस वस्तु के प्रति इच्छा होना चाहिए, ठीक है। तो पहला ऑप्शन इसका वस्तु की इच्छा, तो ये इसमें निहित होता है। उसके बाद देखिए उस वस्तु की एक फिक्स कीमत होना चाहिए, ठीक है, तभी मांग कहलाएगा। तो इसमें आपका एक कीमत, एक निश्चित मूल्य भी आपका इसमें निहित होता है। उसके बाद है साधन व्यय करने की तत्परता, यानी कि उसके प्रति हमें पैसे खर्च करने, उस वस्तु के प्रति पैसे खर्च करने हो की तत्परता होनी चाहिए, तभी उसे क्या कहेंगे, मांग कहेंगे, ठीक है। ये सभी आपका क्या है, ये सभी इसमें निहित होता है। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा आपका उपयुक्त सभी। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि मांग वक्र का सामान्यतः ढाल होती है। तो मांग वक्र किस प्रकार का होता है, तो इस प्रकार से मांग वक्र होता है ना जी। तो देखिए आपका क्या है, ये आपका हो गया बायां, ये हो गया दायां, तो बाएं से दाएं नीचे की ओर, ये नीचे की ओर आ रहा है ना, तो बाएं से दाएं नीचे की ओर, इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका, किस प्रकार की वस्तुओं के मूल्य में कमी होने से मांग में वृद्धि नहीं होती है। देखिए ये होता है आपका अनिवार्य वस्तुएं। अनिवार्य वस्तुओं का मतलब हुआ जैसे दवा हो गया, जैसे नमक हो गया, ठीक है, ये सब क्या है अनिवार्य वस्तु। इसका दाम बढ़े या तो घटे, जितना खरीदना था उतने ही खरीदेंगे। अगर नमक अभी दस रुपये पंद्रह रुपये किलो आपका नमक है, ठीक है, एक रुपये किलो कर देगा, ठीक है, काटा एक रुपये मिलता है वो अलग बात है, तो एक रुपये किलो कर देगा तो क्या ज़्यादा नमक खरीदेगा क्या, नहीं ना। तो ये सब जो अनिवार्य वस्तुएं होती है इसका दाम बढ़े तो घटे, जितना खरीदते थे उतना खरीदना पड़ेगा। दवा का दाम घटा देगा तो क्या करेगा, बेसी दवा खरीद लीजिएगा क्या, नहीं ना। बढ़ा देगा तो बेसी खरीद लीजिएगा क्या, नहीं ना। तो ये सब क्या है, ऐसी वस्तुएं जो अनिवार्य वस्तुएं होती है उसकी जो मांग में कमी या वृद्धि, प्राइस में कमी या वृद्धि होने से कुछ भी प्रभाव नहीं पड़ता है मांग में, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं कि मांग को प्रभावित करने वाले तत्व निम्नलिखित में से कौन से हैं। तो ये क्वेश्चन शायद मैंने आपको मॉडल पेपर में करवाया हुआ है, ठीक है। कीमत भी होता है, आय में परिवर्तन भी होता है, उपभोक्ता की रुचि भी होता है। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा आपका उपयुक्त सभी, ये सभी मांग को प्रभावित करने वाले कारक हैं। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, जब एक्स वस्तु की कीमत का परिवर्तन वायु वस्तु की मांग को प्रभावित करता है तब वह यह मांग कहलाती है, तब यह मांग कहलाती है आपका कीमत मांग भी कहलाती है, आय मांग भी कहलाती है और तिरछी मांग भी कहलाती है। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा आपका ये सभी, ये सभी कहलाती है, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका कि कीमत या बजट रेखा का ढाल होता है। तो यहाँ पे देखिए ये क्वेश्चन आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। कीमत या बजट रेखा का ढाल क्या होता है, तो minus P X by P Y, ठीक है। प्रीवियस ईयर करवा रहे थे वहाँ पे इसको डिस्कस किए हुए थे, तो ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि जब कुल उपयोगिता अधिकतम होती है तब सीमांत उपयोगिता क्या होती है। तो ये आपको मैंने ग्राफ से बना करके बताया भी हुआ था, ठीक है, कि जब कुल उपयोगिता क्या होती है अधिकतम होती है तब सीमांत उपयोगिता क्या होती है जीरो हो जाती है। ये एम यू का ग्राफ, ये टी यू का ग्राफ मॉडल पेपर में भी था भैया, वहाँ से अच्छा से डिस्कस किए हुए थे। अगला क्वेश्चन है कि गोसेन का प्रथम नियम कौन सा है। तो गोसेन का आपका दो नियम है। प्रथम नियम क्या है आपका, तो ये सीमांत उपयोगिता के ह्रास नियम को प्रथम नियम कहा जाता है, और जो दूसरा नियम है इसका समसीमांत उपयोगिता का नियम है, ठीक है। समसीमांत उपयोगिता गोसेन का दूसरा नियम है। यहाँ पे पूछा पहला नियम, तो पहला नियम आपका हो जाएगा सीमांत उपयोगिता का ह्रास नियम, ऑप्शन नंबर बाईस का करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अब आपका बिना ऑप्शन वाला क्वेश्चन है, ठीक है। देखिए पहला क्वेश्चन आपका कि पूर्ण तृप्त बिंदु पर सीमांत उपयोगिता का मूल्य क्या होता है। तो पूर्ण तृप्त बिंदु पर सीमांत उपयोगिता का मान जीरो हो जाता है। उसके बाद देखिए अगला आपका कि शून्य सीमांत उपयोगिता पर कुल उपयोगिता कैसी होती है। तो जहाँ पे सीमांत उपयोगिता का मान जीरो हो जाता है वहाँ पे कुल उपयोगिता क्या होती है, अधिकतम होता है, ठीक है। तो यहाँ पे अधिकतम इसका उत्तर हो जाएगा। बस वही क्वेश्चन को उल्टा करके पूछा है। आप लोगों ने ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन देखा कि जब कुल उपयोगिता अधिकतम होती है तब सीमांत उपयोगिता का मान क्या होता है, जीरो हो जाता है। तो वही उल्टा करके यहाँ पे है कि शून्य सीमांत उपयोगिता पर कुल उपयोगिता कैसे होती है, तो अधिकतम होता है। अगला देखिए कि उदासीनता वक्र मूल बिंदु की ओर कैसा होता है, तो अभी उदासीनता वक्र इस प्रकार से बनाए थे, तो देखिए मूल बिंदु की ओर क्या है, उठा हुआ है, तो ये आपका उत्तल होता है जिसे उन्नतोत्तर भी कहते हैं। उसके बाद देखिए अगला है आपका कि उपयोगिता विश्लेषण किसने दिया था, तो मार्शल ने दिया था। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सामान्य वस्तुओं के लिए कीमत का मांग के साथ संबंध कैसा होता है। तो देखिए मांग का नियम आप लोग जानते होंगे, मांग का नियम क्या बताता है, अगर किसी भी वस्तु की प्राइस में, प्राइस का मतलब क्या हुआ, कीमत में अगर वृद्धि करेंगे तो उसका डिमांड, डिमांड का मतलब क्या हुआ, मांग में कमी होगी। इसी के विपरीत हम लोग क्या करेंगे, कीमत में कमी करेंगे तो मांग में क्या होगी, ये वृद्धि होगी, ठीक है। यानी कि यहाँ पे क्या हो रहा है, उल्टा हो रहा है, कीमत बढ़ा रहे हैं तो मांग में कमी हो रही है, कीमत घटा रहे हैं तो मांग में वृद्धि हो रही है, तो इसे क्या कहेंगे, विपरीत संबंध होता है, ठीक है। तो विपरीत, विपरीत इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए उपयोगिता का क्या अर्थ होता है, तो यहाँ पे थोड़ा सा किताबी भाषा में टाइप कर दिया है, ठीक है। तो समझिएगा उपयोगिता का मतलब क्या होता है, जब किसी भी वस्तु का हम लोग उपयोग करते हैं, उपभोग करते हैं, तो उससे जो हमें संतुष्टि मिलती है ना भैया, हमारे मन को जो संतुष्टि मिलती है ना, उसी को उपयोगिता कहा जाता है, ठीक है। तो सिंपल आप लोग लिखिएगा कि किसी भी वस्तु के उपभोग करने से जो हमारे मन को संतुष्टि मिलती है, जो हमें संतुष्टि मिलती है, उसी को उपयोगिता कहते हैं, ठीक है। इसको छोड़ दीजिए, एक किताबी भाषा में लिख दिया है, ये दो नंबर में पूछेगा यार, ठीक है, दो नंबर का क्वेश्चन है भैया। अगला क्वेश्चन देखिए कि सीमांत प्रतिस्थापन का दर क्या है, तो उपयोगिता के समान स्तर को बनाए रखते हुए वस्तुओं या राशि में परिवर्तन सीमांत प्रतिस्थापन दर कहलाता है। उसके बाद देखिए, उसके बाद अब आपका है बजट रेखा का समीकरण, ठीक है। तो बजट रेखा का समीकरण क्या होता है, बजट रेखा का समीकरण होता है P X into X plus P X Y बराबर एम होता है, ठीक है। इस प्रकार से होता है, यहाँ पे x छूट गया, x यहाँ पे छूट गया, ठीक है। तो ये होता है आपका बजट रेखा का समीकरण, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देखिए, यहाँ पे m क्या है, m है उपभोक्ता की कुल आय, और p बराबर क्या है, तो p बराबर हो गया x वस्तु की इकाई की कीमत, x बराबर क्या हो गया, x वस्तु की मात्रा हो गया, x बराबर क्या हो गया, x वस्तु की मात्रा, p बराबर क्या हो गया, y वस्तु की प्रति इकाई कीमत हो गया, ठीक है। और y बराबर क्या हो गया, y, y वस्तु की मात्रा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका कि सीमांत उपयोगिता क्या है, तो किसी वस्तु की एक अतिरिक्त इकाई के प्रयोग से अतः उपभोग से जो अतिरिक्त उपयोगिता मिलती है उसी को क्या कहते हैं, सीमांत उपयोगिता कहते हैं, ठीक है। मान के चलते हैं किसी भी वस्तु के पांच यूनिट, कितना, पांच गो हम लोग क्या कहें, पांच गो रसगुल्ला खाएं तो उससे हमें कितनी संतुष्टि मिली, मान लेते हैं दस संतुष्टि मिली। अब छठा रसगुल्ला खाएं तो उसमें कितना मिला, छः तीन की संतुष्टि मिली, तो टोटल कितना हो गया, तेरह हो गया। तो एक अतिरिक्त के यूज करने से जो हमें संतुष्टि मिल रही है तो उसी को क्या कहेंगे, सीमांत उपयोगिता कहेंगे, ठीक है। तो एक अतिरिक्त का यूज किया तो हमें कितना संतुष्टि मिला, तीन का, तो यहाँ पे तीन हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से आपका न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी आता है। अगला देखिए, अगला आपका कि मांग को परिभाषित करें, दो नंबर में आसानी से पूछेगा कि एक निश्चित कीमत पर एक उपभोक्ता किसी वस्तु की जितनी मात्रा खरीदने को इच्छित और योग्य होता है उसे क्या कहते हैं, मांग कहते हैं। ये हो गया आपका मांग की परिभाषा। तो यहाँ पे हम लोगों ने दो चैप्टर का देख लिया, ठीक है। अभी उसके बाद और भी वीडियो अपलोड होगा, उसे आप लोग देख लीजिएगा। देखिए यहाँ पे सारा पीडीएफ आपका टाइप किया हुआ है, chapter by chapter, chapter by chapter आपका, ठीक है। सतासी पन्ना वैसे टाइप करके रखे हैं क्या, ऑब्जेक्टिव है इस वजह से सतासी आपको दिख रहा है, टेंशन नहीं लेना है, सारा ऑब्जेक्टिव वीवीआई क्वेश्चन है आपका, एक ही वीडियो में कवर हो जाएगा अब, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जोहार झारखंड। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।